Hello dear aspirants, welcome back to BodhisattvaPCS. My dear friend, as you know, we are heading towards 68 BPSC preliminary examination. मुश्किल से एक सप्ताह बचा हुआ है आपको पढ़ने के लिए, रिवीजन करने के लिए। अभी का जो टॉपिक है वह है बिहार सरकार की पांच प्रमुख योजनाएं। इसमें उन पांच प्रमुख योजनाओं की चर्चा करेंगे स्टेट गवर्नमेंट की, जो 2022 में जिनका काफ़ी बोलबाला रहा और यहाँ से प्रश्न सीधे-सीधे पूछे जाने की पूरी-पूरी संभावना है और एक से दो प्रश्न यदि पूछे योजनाओं से तो यहाँ से आ सकते हैं। ठीक है, तो if you are serious about your examination then watch this video from beginning to the last. यदि आपने प्रीवियसली से कहीं पढ़ रखा है तो भी इसका रिवीजन कर लेना और नहीं पढ़ा है तो इसे एक बार जरूर याद करने की कोशिश करना। ठीक है, हर घर नल का जल, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट योजना है। हमें पता है कि उसका उद्देश्य क्या है, सभी परिवारों को उनके घर में नल के माध्यम से पेयजल की सुविधा उपलब्ध कराना। लेकिन कुछ इसमें और एनालिटिकल आंकड़े हैं जो आपको पता होना चाहिए। बीपीएससी यदि क्वेश्चन घुमा के पूछे तो यहाँ से पूछा जा सकता है बीपीएससी के द्वारा। सुशासन के कार्यक्रम दो हज़ार पंद्रह और बीस के तहत आपको पता होगा सात निश्चय योजना चली थी। इसी के तहत दो हज़ार शुरू में, दो हज़ार सोलह में जो है इस योजना की शुरुआत की गई थी। लक्ष्य मैंने बता दिया। इस योजना के तहत एक दशमलव छः छः करोड़ जो परिवार है ना राज्य के, उनमें से एक दशमलव छः तीन करोड़ परिवारों को नियमित पीने के पानी की आपूर्ति की जा रही है। और ये जो आंकड़ा है, जिस आंकड़े की बात कर रहे हैं हम, यह अगस्त 2022 का आंकड़ा है। ठीक है, पानी की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए राज्य जो है जिला एवं अनुमंडल स्तर पर जांच प्रयोगशालाएं भी स्थापित की हैं। इस योजना का ऑडिट ग्रामीण विकास की अंकेक्षण सोसाइटी द्वारा कराया जा रहा है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी पूछ देता है योजना का ऑडिट कौन सी संस्था कर रही है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, वन पॉइंट सिक्स थ्री करोड़ परिवारों को नियमित पीने का पानी हर एक दिन छः घंटा जो है सप्लाई किया जा रहा है। अगस्त 2022 के आंकड़ों के अनुसार आपको पता होना चाहिए। इस योजना की शुरुआत 2016 में करी गई थी। लक्ष्य आपको पता होना चाहिए। गुणवत्ता बनाए रखने के लिए राज्य में जिला एवं अनुमंडल स्तर पर जांच प्रयोगशालाएं स्थापित की गई हैं और ऑडिट ग्रामीण विकास की अंकेक्षण सोसाइटी द्वारा कराया जा रहा है। दूसरा इंपॉर्टेंट योजना है, आप सभी इसे परिचित होंगे, गंगा उद्वह योजना। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है। इसमें है क्या कि दक्षिण बिहार के जो जिले हैं ना, जिनमें राजगीर, गया और नवादा आता है, यहाँ के लोगों को गंगा जल को शुद्ध कर पेयजल के रूप में उपलब्ध कराना। आपको पता होगा कि जो नॉर्थ बिहार है वो हाईली फ्लड प्रोन एरिया है। वहीं साउथ बिहार में, नॉर्थ बिहार की बात करें, साउथ बिहार में जो है मैक्सिमम डिस्ट्रिक्ट में पानी की किल्लत हो जाती है। तो वो पानी की किल्लत को पूर्ति करने के लिए और स्पेशली पेयजल की उपलब्धता के लिए गंगा जल को शुद्ध करके जो है गंगा उद्वह योजना के तहत जो है उनको पीने का पानी उपलब्ध कराया जाएगा। 2019 में राज्य सरकार के कैबिनेट ने इसको मंजूरी दी थी। इसके तहत 190 किलोमीटर पाइपलाइन के जरिए गंगा का पानी मोकामा के हाथीदह से नवादा तक पहुंचाने का ट्रायल भी सफल रहा है। ठीक है, ये पिक्चर आप सभी इस पिक्चर से वाकिफ होंगे।
तीसरा इंपॉर्टेंट जो योजना है वह है बिहार स्टार्टअप पॉलिसी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके तहत राज्य सरकार जो है युवा उद्यमियों को सीड फंड के रूप में, ठीक है, मतलब सीड फंड उसे कहते हैं, सीड फंड, कि आप जब शुरुआत में मान लीजिए स्टार्टअप करना चाहते हो और उस स्टार्टअप के लिए आपको पैसा चाहिए, तो जो मेन सारी चीज़ें होती हैं, बेसिक जो पहला कहीं से आपको पैसा मिलता है तो उसी को सीड फंड कहते हैं, इन इन जनरल यदि समझा जाए तो, ठीक है, जो शुरुआती पैसा होता है उसी को सीड फंड कहते हैं। तो इसमें राज्य सरकार द्वारा युवा उद्यमियों को जो है सीड फंड के रूप में 10 वर्ष के लिए जीरो फीसदी ब्याज पे, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन यहाँ से ये पूछ सकता है कि ब्याज कितना लेगी गवर्नमेंट, तो कोई ब्याज नहीं ले रही है, जीरो फीसदी ब्याज है, पर 10 लाख रुपए जो है गवर्नमेंट देगी 10 वर्ष के लिए युवा उद्यमियों को इस स्टार्टअप पॉलिसी 2022 के तहत। उद्देश्य क्या है भैया? देखिए, बिहार के युवाओं को उद्योग और स्वरोजगार के क्षेत्र में आगे बढ़ाना। सीड फंडिंग के बाद भी यदि स्टार्टअप को ग्रोथ में कोई सहायता चाहिए तो उनकी सफलता सुनिश्चित करने के लिए उनका जो है मार्गदर्शन किया जाएगा, उनको ट्रेनिंग दिया जाएगा, मार्केटिंग की स्ट्रैटेजी वगैरह बताई जाएगी, सारी मदद की जाएगी इस योजना के तहत। तो I hope कि आपको समझ में आ गया बिहार स्टार्टअप पॉलिसी 2022। अगली जो योजना है मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना है। इसके तहत स्नातक पास सभी विवाहित और अविवाहित, कोई क्राइटेरिया नहीं है कि केवल अविवाहित को ही मिलेगा, ठीक है। लड़कियों को जो है पचास हजार की राशि जो है प्रदान कराई जाएगी, ठीक है। आवेदक जो है बिहार का मूल निवासी होना चाहिए और लक्ष्य क्या है, उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहन प्रदान करना तथा बेटियों की साक्षरता दर बढ़ाना, बाल विवाह रोकना। इससे ऑब्वियस जब मान लीजिए कि पचास हज़ार रुपया इनको मिल रहा है सरकार की तरफ से, इंटर पास करने के बाद मिल रहा है, टेंथ पास करने के बाद मिल रहा है और ग्रेजुएशन पास करने के बाद मिल रहा है अलग अलग राशि, जो कि स्नातक में ये पचास हज़ार रुपये है। नीचे कमेंट करके बताओ कि इंटर पास करने वाले बालिकाओं को कितना दिया जा रहा है। तो ऑब्वियस कोई आ, मतलब पेरेंट्स के ऊपर एक बोझ नहीं बनेगा, तो लोग कहेंगे चलो पढ़ लेने दो और जब आयु हो जाएगी, प्रॉपर शादी की आयु हो जाएगी तो शादी करेंगे। तो ऑब्वियस इसे बिहार सॉरी बाल विवाह पर रोकथाम लगाया जा सकता है इस एक प्रयास के द्वारा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं, इस इन योजनाओं का जो है आप मेंस में भी इनपुट दे सकते हो। इस योजना को बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना के तहत जो है शुरू किया गया था। हमारा आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट जो है यह योजना है सात निश्चय योजना पार्ट टू। यहाँ पे मैंने हेडिंग डालना भी भूल गया। सेवन निश्चय योजना जो है पार्ट टू है ये, ठीक है। इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा, इस इसका जो है इसमें सात सेगमेंट है, इनके सात आयाम है। ये सात आयाम आपको पता होना चाहिए। यदि आपको आ, सात निश्चय योजना पार्ट टू के बारे में डिटेल देखना है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो लिंक दिया हुआ है, उसमें पूरा डिटेल एनालिसिस किया हूँ मैं। लेकिन ये सेवन निश्चय योजना पार्ट टू जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें पूरा जो मेन इसका डायमेंशन है और इस डायमेंशन के जो सब डायमेंशन है सबके बारे में मैंने चर्चा करा है। तो आप नीचे यदि सिक्सटी नाइन BPSC आपका टारगेट है तो उसको जरूर देख लेना।
और 68 में भी यदि आपने पढ़ नहीं रखा होगा डिटेल फॉर्म में तो उसे पढ़ लेना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट योजना है। कभी-कभी होता है कि भीतर से क्वेश्चन पूछ देता है। युवा शक्ति बिहार की प्रगति के तहत जो है इसमें युवाओं पर विशेष फोकस किया गया है। वहीं सशक्त महिला सक्षम महिला टारगेट के तहत महिलाओं का एम्पावरमेंट किया जाएगा। हर खेत तक पानी पहुंचाई जाएगी। स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, गांव में स्वच्छता का विशेष ध्यान रखा जाएगा। स्वच्छ शहर विकसित शहर, इसके साथ साथ शहरों में भी स्वच्छता का विशेष ध्यान रखा जाएगा। कनेक्टिविटी होगी और आसान, मतलब रोड ट्रांसपोर्ट वगैरह की, ट्रांसपोर्टेशन वगैरह की व्यवस्था प्रॉपर करी जाएगी। रोड बिल्डअप करा जाएगा गवर्नमेंट के द्वारा सात निश्चय योजना के तहत। सबके लिए स्वास्थ्य सुविधाएं जो है प्रोवाइड कराई जाएंगी। तो ये तो ये थे मेन डायमेंशन सात निश्चय योजना पार्ट टू के। इसका सब डायमेंशन नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो वीडियो लिंक दिया हुआ है उसमें डिटेल से चर्चा करी गई है। तो ये पांच प्रमुख योजनाएं 68 BPSC preliminary examination point of view से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ से एक से दो प्रश्न जो है आपके जरूर जरूर आने हैं। तो I hope कि आपको वीडियो का प्रेजेंटेशन और मटेरियल अच्छा लगा होगा। पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और हाँ, इसका pdf जो है नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए Telegram ग्रुप पे मैं शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके इसे रिवाइज भी कर सकते हो।